अमेरिकी bank Silvergate Capital, Silicon Valley Bank, Signature Bank और First Republic बैंक के धराशायी होने से पूरी दुनिया के बैंकिंग सेक्टर में उथल पुथल मची हुई है। अमेरिका के बाद ये क्राइसिस यूरोप पहुँची और वहाँ का दिग्गज बैंक Credit Suisse बैठ गया। इसने दुनिया भर में ये आशंका पैदा कर दी कि क्या एक दफा फिर से 2008 जैसी मंदी आने वाली है। तब भी क्राइसिस की शुरुआत बैंकों के डूबने के साथ हुई थी। Credit Suisse के संकट में फंसने का भारत पर भी असर पड़ने की आशंका पैदा हुई है। Credit Suisse के भारत में करीब 20,700 करोड़ रुपए की एसेट्स हैं और ये देश का बारहवां सबसे बड़ा विदेशी बैंक है। भले ही Credit Suisse को वहाँ के सेंट्रल बैंक की तरफ से चौवन अरब डॉलर का कर्ज मिल रहा है और First Republic बैंक को 30 अरब डॉलर का बेल आउट पैकेज देकर उन्हें बचाया जा रहा है, लेकिन बैंकों में पैदा हुआ ये संकट अभी खत्म नहीं हुआ है और किसी को इस बात का अंदाजा भी नहीं है कि ये क्राइसिस कब खत्म होंगे। इससे ये डर पैदा हुआ कि कहीं भारत के बैंक भी इस क्राइसिस की जद में तो नहीं, और अगर ग्लोबल बैंकिंग क्राइसिस बढ़ी तो भारत के बैंक का क्या होगा। एक्सपर्ट भी मान रहे हैं कि भारत के लिए इस क्राइसिस से मुश्किल पैदा हो सकती है।
बैंकिंग सेक्टर में जो क्राइसिस अभी देखने को मिला है उस पर काफ़ी हद तक अब इंडियन बैंकों पे भी इम्पैक्ट आएगा और जिस हिसाब से यहाँ पर SVBP बैंक या फिर Signature bank ओवरऑल जो सेंटिमेंट यहाँ पर ख़राब हुआ है, कहीं ना कहीं से अब एक 2008 में जो संकट आया था उससे इसको रिलेट किया जा रहा है। Credit Suisse और ख़ास तौर से यहाँ पर फर्स्ट ग्लोबल ने अगर यहाँ पर थोड़े से बैंकिंग को फंडिंग की तो उसका इम्पैक्ट बस इतना होगा कि मार्केट में जो वॉलेटिलिटी है वो थोड़ी सी स्टेबल होती हुई नजर आएगी।
सवाल ये भी है कि बैंकों में जमा आम लोगों का पैसा क्या डूब सकता है? ये चिंता तो बैंक कस्टमर्स की है, लेकिन investors के सामने भी एक बड़ी फिक्र है। बैंक stocks में क्या करें, इन्हें होल्ड करें, खरीदें या बेच दें? नमस्कार, मैं हूँ श्रेया ठाकुर और बिज मनी देख रहे हैं आप। मनी में आज हम मौजूदा वक्त की इस सबसे बड़ी उलझन की बात करेंगे। हम ये भी चर्चा करेंगे क्या बैंक stocks अभी सेफ हैं या नहीं। 16 मार्च 2023 यानी गुरुवार को बंद भाव के आधार पर देखते हैं कि बैंकिंग stocks ने कैसा परफॉर्मेंस किया है। 16 मार्च को IndusInd Bank ने शेयर एक हजार सत्तर रुपए पर बंद हुए। इस साल की शुरुआत से अब तक इस बैंक ने नेगेटिव सोलह दशमलव छह फीसदी रिटर्न दिया है। पंजाब नेशनल बैंक के शेयर अड़तालीस रुपए पर बंद हुए हैं और इनमें पंद्रह फीसदी का नेगेटिव रिटर्न दिया है। देश के सबसे बड़े bank State Bank of India ने के शेयर पांच सौ चौवन रुपए पर बंद रहे और 2023 में अब तक इस शेयर ने नेगेटिव चौदह दशमलव पांच फीसदी का रिटर्न investors को दिया है। इसी तरह से बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर एक सौ उनसठ रुपए पर बंद हुए और इनमें चौदह फीसदी का नेगेटिव रिटर्न मिला। बंधन बैंक के शेयर दो हजार चार रुपए पर बंद रहे और इनमें नेगेटिव बारह दशमलव सात फीसदी का रिटर्न मिला है।
अगर सेक्टर की बात करें तो निफ्टी बैंक उनतालीस पर बंद हुआ और इस साल इनमें नौ फ़ीसदी का नेगेटिव रिटर्न मिला। दूसरी ओर इसी अवधि में nifty 50 का रिटर्न नेगेटिव छह दशमलव दो फ़ीसदी रहा है, यानी nifty 50 के मुकाबले बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस ज़्यादा खराब रहा है। इसी तरह से इस साल IndusInd Bank, PNB और SBI सबसे बुरी गिरावट का शिकार रहे हैं और इनमें investors को नेगेटिव सोलह दशमलव छह फ़ीसदी से चौदह दशमलव पांच फ़ीसदी रिटर्न मिला है। ऐसे में बैंकिंग सेक्टर की मौजूदा क्राइसिस में क्या आपको बैंकिंग स्टॉक से दूर रहना चाहिए? बैंकिंग stocks के पास चिंता की बात यह है कि चूंकि बैंक आपस में जुड़े होते हैं, ऐसे में अगर बैंकिंग सेक्टर क्राइसिस में फंसता है तो मार्केट्स भी गिरावट का शिकार हो सकते हैं।
जिस लोगों ने बैंकिंग सेक्टर पर निवेश कर रखा है और ख़ासतौर से जब भारतीय बैंकों का कंपैरिजन करें तो यूएस के कंपैरिजन में भारत के बैंकों के फंडामेंटल ज़्यादा स्ट्रांग हैं और यहाँ पर आरबीआई ने समय-समय पर ऐसे कंसर्न किए लिए हैं या फिर ये कहें कि ऐसे डिसीजंस लिए हुए हैं जिसकी वजह से यहाँ के बैंकों के फंडामेंटल हालात काफ़ी बड़े और स्ट्रांग तरीके से हैं। लेकिन जो इम्पैक्ट है वो थोड़ा सा ज़रूर यहाँ पर बनता हुआ नज़र आ सकता है और यूएस में या फिर बाहर के जो बैंकों की गिरावट है उसकी वजह से इंडियन इकॉनमी में या इंडियन मार्केट में थोड़ा इम्पैक्ट ज़रूर देखने को मिलेगा, क्योंकि इस तरीके के जब भी वोलेटिलिटी इंक्रीज होती है या फिर ऐसे कोई डिसीजंस आते हैं या फिर ऐसा कुछ आ, देखने को मिलता है तो उसका इम्पैक्ट पूरी इंडस्ट्री पे देखने को मिलेगा। और इस समय जो हालात बने हुए हैं ऐसे में बहुत से बैंकिंग सेक्टर अट्रैक्शन प्राइस पर नजर आ रहे हैं, खासतौर से SBI, Federal Bank, Bank of Baroda, HDFC, ये ऐसे बैंक के काउंटर हैं जो कि यहाँ से अब एक अच्छा अपवर्ड मूव दिखा सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपको निवेश की रणनीति बनानी है तो बैंकिंग सेक्टर में इन stocks में पार्शियल इन्वेस्टमेंट यहाँ पर किया जा सकता है।
आपको हमारी जानकारी कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।